सो, आ गए आप, स्वागत है आप लोगों का आज के हमारे इस वीडियो में। और आज हम शुरू करने जा रहे हैं algebra यानी बीजगणित। आज हम किसी प्रकार के बीजगणित से क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करने वाले। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा बेसिक है, जहां पर algebra के बहुत सारे बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक चीज़ों को जिनको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जब आप आगे इसको पढ़ने जाते हैं, क्योंकि बेस अच्छा नहीं तो आगे तो कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता। तो इसलिए आज की वीडियो, छोटी सी वीडियो में बहुत सारी बेसिक चीज़ें जो algebra को शुरू करने से पहले आपको पता होनी चाहिए, उसी को जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अब आज की वीडियो। तो सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं कि आखिर बीजगणित होता कब है, कब हम कहेंगे कि हम algebra में खड़े हैं, algebra का आखिर मतलब क्या है, इसका समझ में आना जरूरी है जब आगे की बातें चालू होंगी। तो इसके लिए एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। मान लीजिए एक डब्बा है और उस डब्बे में चॉकलेट्स रखी थी। अब मैं ये कहूँ कि उस डब्बे में से किसी ने चार चॉकलेट निकाल ली है भाई, और अब डब्बे के अंदर, अब डब्बे के अंदर पांच चॉकलेट बची हैं। तो बताओ डब्बे में पहले कितनी चॉकलेट थी? तो आप अंदाजा लगाएंगे पांच डब्बे में है, चार किसी ने निकाल ली, तो उस चार को लाके इसमें जोड़ देते हैं, राइट। कितनी बन जाएंगी? नौ चॉकलेट। लेकिन जब आप इसको एक तरह से लिख करके सॉल्व करना चालू करेंगे तब आप क्या करेंगे? तो इसके लिए आपको ये है कि भाई डब्बा था, डब्बे में थी चॉकलेट, उस चॉकलेट में से चार किसी ने निकाल ली है, तो अब उसके अंदर बची हुई कितनी है? पांच बची हैं। यानी यहां पर वो जो हमें लिखना है कि भाई आखिर चॉकलेट थी कितनी, उसे हम कैसे दिखाएंगे? तो जब हमें यहां पर कुछ नहीं पता है तो आप कुछ ना कुछ तो यहां पे लिखोगे। तो मान लो कि अगर आप यहां पे लिखते हैं ऐसे कुछ कि भाई उसमें कुछ चॉकलेट थी, उसमें से चार किसी ने निकाल ली, अब उसमें बची हुई हैं पांच चॉकलेट। पर गणित में, मैथ में ऐसा तो नहीं होता है, कहीं पर भी आपने कुछ लिखा हुआ देखा है क्या? नहीं देखा है ना। तो हम इसके लिए क्या यूज़ करते हैं? इसके लिए हम यूज़ करते हैं एक्स का। एक्स में से हम कहते हैं भाई कि किसी ने चार निकाल ली, अब उसके अंदर बची हुई हैं पाँच, और इसी को हम सॉल्व करके आगे क्या बता देते हैं कि भाई ये उधर चला गया, ये इसमें प्लस हो गया, एक्स बराबर आ गया नाइन। ओके, यानी कि एक्स हमने क्या मानी थी कि भाई उसके अंदर जो चॉकलेट थी वो चॉकलेट आज हमें पता चल गई कि भाई जो चॉकलेट थी डब्बे में पहले वो थी नौ। ठीक है, यही है कुछ बीजगणित, यहीं से बीजगणित की शुरुआत होती है। जब हम कोई भी एक सिचुएशन सॉल्व कर रहे होते हैं, उसमें कोई एक चीज़ गायब होती है और उसकी जगह कोई हम सिंबल, कोई प्रतीक ले लेते हैं। अगर आप अपने पिताजी या दादाजी से पूछेंगे जो पहले पढ़ते थे, वो जब बीजगणित करते थे तो इस कुछ की जगह जहां पर आज आप लोग एक्स लेते हो वो यूज़ करते थे क ख ग, ऐसे हिंदी वर्णमाला के शब्दों का, और आज हम यूज़ करते हैं एक्स का। वैसे तो ए टू जेड आप कुछ भी ले सकते हैं, पर नॉर्मल जो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है वो होता है एक्स का। तो यहाँ से आप इंटर कर चुके हैं बीजगणित में, algebra के अंदर। लेकिन ये तो काफ़ी ऊपर से चालू किया मैंने। अब चलते हैं बिल्कुल बेसिक से चीज़ों को समझ। चलिए शुरू करते हैं एकदम बेसिक से। जैसे ही मैं यहाँ पर लिखता हूँ एक एक्स, ए बी सी डी के हिसाब से तो ये एक्स है, लेकिन गणित के हिसाब से इसको कहा जाता है वेरिएबल। अब वेरिएबल क्यों कहा जाता है, इसके लिए आपको एक छोटी सी बात याद रखनी है कि इसका जो मान है, जो इसकी वैल्यू है, वो बदलती रहती है, इसीलिए कहा गया है वेरिएबल। अगर आप वेरी को अलग करेंगे ए बी एल से तो ये बनेगा, वेरी का मतलब होता है जो बदलता है। ठीक है, अब इसके अलावा इसकी एक और पहचान भी है, इसको हम पद यानी कि टर्म भी कहते हैं।
आपको ये भी याद रखना है, ठीक है। अब पद यानी कि पद से क्या बनता है, एक शब्द बनता है जिसको हम कहते हैं बहुपद, जो कि आपने सबसे ज्यादा देखा होगा। अब बहुपद में एक पद भी होता है, यानी जिसको हम एक पदी कह देते हैं। उसके अलावा द्विपद भी होता है जिसको हम द्विपदी भी कहते हैं। इसके अलावा त्रिपद भी होता है, और फिर तो बहुपद तो है ही। अब एक पद, द्विपद और त्रिपद में क्या फर्क है, तो ऐसा समझिए, जब मैं लिखता हूं x तो ये एक पद है, ठीक है, पर मैं लिखता हूं, अब इसके साथ में कोई संख्या लगी हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं। द्विपद का मतलब क्या है, जब मैं ऐसे लिखता हूं तो देखो अब यहां पर कितने पद हैं, इस निशान के एक इधर है और एक इधर है, तो कितने हो गए दो, यानी कि द्विपद। मैं लिखता हूं मान लीजिए ये, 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 अब यहां पर आपको कितने दिखाई दे रहे हैं, अब यहां पर तीन दिखाई दे रहे हैं, ये है त्रिपद। समझ में आ रहा है। और एक चीज और, इसको क्या सिर्फ त्रिपद ही कहेंगे या इसको क्या द्विपद ही कहेंगे? नहीं, इन्हें बहुपद भी कह सकते हैं। जब दो हो या दो से ज्यादा हो जाए, जैसे ही एक से ज्यादा जाता है तो वो बहुपद की कैटेगरी में भी चला जाता है। इन सभी के साथ में कोई ना कोई संख्या चिपकी हुई हो सकती है, पर आप एक पद, द्विपद, त्रिपद कैसे पहचानेंगे वो मैं आपको समझा चुका हूं। एक पद को monomial कहा जाता है, ओके, ये जो English वाले हैं मैं उनको बस समझा दूं। द्विपद जो है इसको binomial कहा जाता है, और जो त्रिपद है इसको trinomial कहा जाता है। ओके, सो आप इसको याद रख सकते हैं। तो एक पद, द्विपद, त्रिपद हो गया। अब आप ये देख रहे होंगे कि यहां पर ये जो चीज लगी हुई है ये अलग-अलग, ये क्या है, तो ये है डिग्रीज, ठीक है। हिंदी में इन्हें कहा जाता है घात और English में कहा जाता है डिग्री। अब जहां पे दो लगा है आप जानते हैं दो को आप बोल सकते हैं स्क्वायर, जहां पे लगा है तीन उसको आप बोल सकते हैं क्यूब, ठीक है। और तीन से अगर ज्यादा है तो हम उसको डिग्री यानी घात बोल सकते हैं। यानी कि अगर कहीं पे लिखा जाता है एक्स फोर तो हम इसको बोलेंगे एक्स की डिग्री जो है वो कितनी है, फोर है, एक्स की घात कितनी है, चार है। तो बेसिकली अगर एक लिखा हुआ है तो ये पद है, इसे चर कहा जाता है। और बहुपद जो है, जो पद हैं ये, क्योंकि एक पद बना, एक पद के कितने रूप हो सकते हैं, एक, दो और तीन, और वो क्यों हो सकते हैं, और अगर इससे ज्यादा हो गए तो उन्हें क्या कहेंगे, उन्हें बहुपद कहेंगे। जैसे अभी तीन है, तीन से ज्यादा हो जाते हैं तो बहुपद। और इनके आगे ये जो जगह खाली है यहां पर कोई भी संख्या आ सकती है। अब मान लो कि भाई इसके साथ में यहां पर एक संख्या आ जाती है, ये आ गया थ्री। अब ये क्या कहलाएगा? <laughs> जी अभी भी ये पद ही कहलाएगा, अभी कुछ बदलने वाला नहीं है। लेकिन ये जो यहां पर संख्या लिखी है इसका भी एक अलग से नाम है, और इसको क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है गुणांक हिंदी में, और अंग्रेजी वाले बच्चों को याद रखना है कि भाई इसको कहते हैं कोफिशिएंट। ओके, सो अब इसको ये कोफिशिएंट या गुणांक क्यों कहते हैं, मैं आपको जरा ये समझा दूं। आप जानते हैं कि गणित में क्या होता है, गणित में जमा, घटा, गुणा, भाग, यही चीजें हैं इसको इस टर्म। लेकिन जब हम algebra में घुसते हैं ना, तो यहां पर इसके लिए भी साइन यूज होगा, इसके लिए भी यूज होगा, इसके लिए भी यूज होगा, लेकिन ये, ये भाई साहब परमानेंट इसमें घुसे रहते हैं। अगर कोई दो चीजें लिखी हैं और उनके बीच में कोई सिंबल नजर नहीं आ रहा है ना, तो वहां पर मल्टीप्लाई होगी होगी। मान लीजिए जैसे कि आप सामान्य लिखते हैं दो गुणे तीन, यानी मल्टीप्लाई में तीन इंटू में थ्री, ये ऐसे लिखा हुआ है। लेकिन अगर मैं इसको यहां से हटा दूं तो ये क्या बन जाएगा, तब तो आप कहेंगे जी ये तेईस लिखा हुआ है, एग्जैक्टली समझ में आ रहा है, ओके। लेकिन जब हम algebra में होते हैं, मान लो लिखा है थ्री इंटू ए, ठीक है, तो यहां पर क्या होता है कि इसको लिखने की जरूरत ही नहीं है। अगर ये थ्री ए लिखा है ना, तो इसका मतलब यही होता है कि तीन इंटू ए, तीन की गुणा किससे हो रही है, ए से हो रही है। तो आपको ये मान के चलना है कि algebra में अगर कहीं पर कोई साइन नहीं है तो वहां गुणा है। तो आपका दिमाग अब इधर जा रहा होगा, राइट, तीन एक्स के साथ मल्टीप्लाई में है, जैसे ही कोई एक्स की वैल्यू मिलेगी तीन उससे गुणा हो जाएगा। आ गई बात समझ में? सो ये इसीलिए क्या है, गुणांक है, क्योंकि वो उससे गुणा हो सकता है, इसीलिए इसको क्या कहा गया है, गुणांक। तो समझ में आया, गुणांक शब्द से वो उसके साथ गुणा में है। इट मीन्स अगर आप बात करते हैं कि यहां पर क्या कुछ गुणांक में लिखा हुआ है, क्योंकि देखो यहां पर तो कोई संख्या नहीं लिखी गई, लेकिन जहां कुछ नहीं होता वहां एक होता है, सबका मालिक एक। ऐसे ही यहां पर कुछ नहीं है तो यहां पर क्या होगा, एक होगा। अगर आपसे कोई पूछता है कि भाई यहां पर कोएफिशिएंट क्या है, गुणांक क्या है, तो आप बताओगे एक। यहां पर भी क्या है, एक, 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 और यहां पर भी क्या है, एक है। ओके, उसके अलावा एक चीज और आपको यहां पे देखनी है। अभी यहां पर देखो प्लस के निशान है, प्लस को हटा करके यहां माइनस भी हो सकता है, यहां पर भी माइनस का निशान हो सकता है। तो अब ऐसे में क्या होगा, देखो उससे फर्क कुछ नहीं पड़ने वाला। अगर आपसे गुणांक पूछा गया है तो मैंने क्या बताया, एक तो रहेगा ही, लेकिन अब क्योंकि एक के आगे माइनस का निशान है तो हम क्या कहेंगे कि भाई यहां पर जो गुणांक है वो गुणांक क्या है, अब यहां पे जो गुणांक है वो है माइनस एक, पर यहां पर देखो, यहां पर, यहां तो कोई माइनस का निशान नहीं, तो ये सिर्फ एक रहेगा। तो माइनस प्लस पे भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना होता है। तो अभी तक हम टोटल बोल रहे भाई कोई एबीसीडी का एक लेटर लिखा है गणित के अंदर, उसको चर बोलते हैं। चर से बनता है एक पद, पद जो है एक पदी, द्विपदी, त्रिपदी और बहुपद हो सकते हैं। तो एक ऐसा हो गया, दो में दो हो गए, क्योंकि बीच में एक सिंबल आएगा फिर वो दो पद में बढ़ जाएगा। उसके अलावा मैंने आपको बता दी भाई घात यानी कि डिग्री होती है। उसके बाद हम जान चुके हैं कि जैसे ही कोई भी चर के साथ संख्या लिखी जाती है, देखो चर के साथ कोई भी संख्या लिखी जाती है तो उसको कहा जाता है गुणांक। क्या कहा जाता है, गुणांक। आपको याद, और गुणांक क्यों कहा जाता है, क्योंकि गणित के अंदर जो जमा घटा गुणा भाग होते हैं बाकी सबके लिए साइन लगाए जाते हैं, लेकिन अगर कोई साइन नहीं है तो वहां अपने आप वो मल्टीप्लाई में है, आपको ये याद रखना है, वो उसके साथ गुणा में है ही है, ठीक है। अब इसके अलावा क्या रह गया यहां पर समझने के लिए, अब जरा उसकी तरफ ध्यान देते हैं। तो थोड़ी सी जगह भी कम है तो मैं इसको साफ करके फिर समझाना चालू करता हूँ। सो हम तेजी से आगे बढ़ते जा रहे हैं, तो आइए थोड़ी सी पहले एक प्रैक्टिस कर लेते हैं छोटी सी। तो मैं यहाँ पर एक बहुपद लिख रहा हूँ, ओके, तो आपको दिख गया होगा। अब मैं आपसे पूछूं कि भाई इसमें कितने टर्म्स हैं, कितने पद हैं, तो आप आसानी से बता सकते हैं एक दो तीन, बहुत आसान था। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई इसमें घात कितनी है, तो मैंने जब आपसे पद पूछे तो आपने बता दिए कि भाई ये फटाक से त्रिपद है। फिर उसके बाद मैंने पूछा कि भाई इसका गुणांक बताइए, तो अब यहां पर सवाल ये उठेगा कि भाई गुणांक याद है ना, कोफिशिएंट की बात हो रही है कि मैं गुणांक किसका पूछ रहा हूं, क्योंकि गुणांक तो यहां पर भी है और गुणांक तो यहां पर भी है। तो मैं आपसे यहां पे पूछूंगा कि भाई एक्स स्क्वायर का गुणांक बताना है, एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, तो आप कहां देखेंगे, यहां या यहां, तो आप देखेंगे यहां, और आप कहेंगे भाई इसका गुणांक है थ्री अपॉन फाइव। मैं कहता हूं कि अब इसके अंदर घात यानी कि इसकी भाई डिग्री कितनी है वो बताइए। तो अब आप जब डिग्री की बात आएगी तो आप क्या देखेंगे, डिग्री यहां पर तो दो है, यहां पर तो डिग्री नहीं दिखाई दे रही, तो मैं आपको पहले ही समझ दूंगा जहां पर कुछ नहीं होता है वहां पर एक होता है। तो अब आपके पास फिर वही सवाल है कि जब मैंने गुणांक पूछा था तो आपको नहीं समझ में आ रहा था कि भाई इसका बताना है या इसका, तो मैंने क्लेरिफाई किया कि भाई एक्स स्क्वायर का बताना है, तो आप बता पाए। लेकिन जब आपसे घात पूछा तो मैंने अभी यहां पे क्लेरिफाई नहीं किया। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब एक बहुपद लिखा हुआ हो और उस बहुपद में, उस बहुपद में जो सबसे बड़ी घात होती है उसी को बताया जाता है। तो अब इसके अंदर सबसे बड़ी घात क्या है, वो है दो। तो हम कितना लिखेंगे, घात कितनी है भाई, दो है। ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो पद क्लियर हो गए, गुणांक क्लियर हो गया, घात भी क्लियर हो गया। पर आपने क्या नोटिस किया कि यहां पर एक जो लिखा हुआ है, देखो इसके साथ एक वेरिएबल है, इसके साथ भी एक वेरिएबल है, पर इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं। ठीक है, ये एक कॉफिशिएंट है, ये भी एक कॉफिशिएंट है, ये हमारा वेरिएबल हम आ चुके हैं। लेकिन जब हम इस एक को देखते हैं तो इस एक के साथ में कुछ नहीं लिखा, और यहां पर कुछ भी हो सकता है, एक की जगह मान लो यहाँ पे सात है तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ता, बट वहां पर एक अकेली संख्या है जिसके साथ कोई वेरिएबल नहीं लगा हुआ है। सो ऐसे में इसको क्या कहते हैं, तो इसका एक अलग नाम है, इसको कहा जाता है अचर। अचर यानी कि कांस्टेंट। अब इसके अंदर देखो, इस नाम के, इस शब्द के हिसाब से हम जाएंगे तो मीनिंग्स हैं, अचर जो कभी ना बदलता हो, चर जो बदलता हो, ऐसे करके बस सिंपल सी चीजें हैं। बट आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि भाई जिसके साथ में एक वेरिएबल लगा हुआ है ये कॉफिशिएंट हो गए, क्योंकि ये इनके साथ गुणा हो रहा है इसलिए गुणांक है। और ये जो भाई साहब हैं ये बिल्कुल अकेले हैं, अलग है, इनके साथ कोई भी x यानी कि हमारा जो वेरिएबल है वो नहीं है, इसलिए इनको कहा जाता है अचर यानी कि कांस्टेंट। ये है सख्त, ठीक है, और ये बाकी सब जो हैं वो इनके साथ वेरिएबल्स हैं। ओके, सो ये हो गया एक बेसिक सी चीज़ें के लिए जो आप आसानी से आप बहुपद के बारे में समझ सकते हैं। तो मैंने काफ़ी सारा बेसिक से समझा दिया। अब इसके आगे अगर आप समझने जाएंगे तो फिर डायरेक्ट हम इनको सॉल्व करना ही चालू करते हैं। तो आज की वीडियो को इतने पे ही खत्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो जब लाएंगे तो हम इसको सॉल्व करने की तरफ चलेंगे। सो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना यार, और वरना मैं अगली वीडियो में एक खास मेहमान को बुला के लाऊंगा जो आपसे कहेंगे कि वीडियो को सब्सक्राइब कर दो। <laughs> तो बने रहिए हमारे साथ और शेयर कर देना वीडियो को, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। मैं मिलता हूँ बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।